हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम तो जितेंदर आरे ग्रासेज आपका अपना सी बीएस्टी का चैनल तो हम सबसे पहले आज आज आपको चार बड़ी बाते बताते हैं वीडियो को स्किप मत करना जरा ध्यान से सुनिए सबसे पहले जो कलका नोटिस है आदे बच्चों को तो उसके बारे में पता ही नहीं है स्टुडेंट्स को कि उस नोटिस में क्या है तो वो सी बीएस्टी ने पेटिशनर्स या स्टुडेंट्स के लिए जो है भेजा है उसमें कहें CBSC ने काया कि हमें बहुत सारे response मिने COVID-19 reason उसमें बताया गया तो ये सरासर जूट है CBSC के पास बहुत सारे response पहुचे हैं ये नहीं है कि सबने COVID-19 का reason ही पहुचाया है अब हम चलते हैं सबसे पहले उसने जो है कौन सी 6 बाते notice में डाली है CBSC ने काया जब G mains NEET और G advance जो है इनके exam है तो जो है हम CBSC compartment के exam कैसे टाल सकते हैं तो मुझे नहीं मानने का मतलब कि जो है इन दोनों को compare कि आजा सकता है क्योंकि आपकी एक दो subject में एक subject में compartment है और उसमें भी आप 2, 4, 5 marks से तो आपका ये नहीं है कि बाती और subjects में तो आप पास हो second जो point बनता है UGC जो है उसका जो example दे रहे हैं कि भाई UG और PG जो है वो final turn के exam ले रहे हैं तो वो तो open book exam ले रहे हैं वो कोई exam थोड़ी होते हैं वो तो आपको घर के लिए question दे दिये उसका आपने क्या करना है प्रोजेक्ट बनाना है और आपने 5-6 या 7-8 गंते के बाद या पूरा 24 गंते का time मिलता है उसके upload कर दिया वहाँ अभी तक exam conduct करने पा रहे हैं तो मुझे लगता है कि जादा से जादा आपके साथ इसी तरीके का exam पन हो सकता है examination का इसको last में discuss करेंगे बादी जो third point है आपका 6 जुलाई 2020 तो exams तो students negative ना हो आपको आज बहुत बढ़िया बढ़िया news बताने वालो हमें कि exams और evaluation work के लिए time दिया ठीक है वो आपकी tension old है हमें इससे कोई मतलब नहीं है fourth news के आ रहे हैं आपके 28th मबई 2020 वो स्टेट और CBSC board ने exam conduct करने की सोची थी और ये ministry of home affairs ने कहा था यानि कि ये MHA को बीच में लेके आ रहे हैं कि इन्होंने कहा था exam है तो हम मना नहीं कर सकते हैं तो ये भी really event है fifth point के आ रहा है कि unlock activities जो हैं शुरू हो गये 29th जुलाई से तो large number of activities चल रही हैं तो exam भी conduct किये जा सकते हैं तो मुझे नहीं लगता ये भी logical है क्योंकि इतने सारे कोरोना के case बढ़ते चले जा रहे हैं और exam होने के impossible chance है जब किसी के भी नहीं हो रहे तो exam तो होने नहीं है उसको भूल जाओ आ 6.1 जुलाई से 15 जुलाई तक जो है कहरें कि जो आपने उस time पे cancel कर रहे थे तो उस time undertaking दी दी कि final marks जो है वो केवल हम optional exam के थुरू ही और conductive environment होगा तभी देंगे तो यह उस बात को पकड़के बैठे हुआ है तो compartment वाले बच्चों से यह कह रहे हैं कि आपके यह जो marks आगे अब जब exam होंगे आपको देने पड़ेंगे लेकिन जब ऐसी situation ही नहीं है बच्चे तो देना चाह रहे हैं जब students जो है आपका आपका environment ही conductive नहीं है तो कैसे ना पूरा इयर खराब कर सकते हैं अब क्या है सबसे last में उन्होंने जो response दिया है CBSC ने जिस notice सबसे जावा बच्चों को परेशानी हुई है request received in form of cancelled exam not exceeded by CBSC CBSC इसको नहीं मानता CBSC तो पहले भी नहीं मान रहा था अब CBSC जो Supreme Court के अंदर petitions डाल रही हैं उसके बाद उसको ब जुलाई में exam लेके तो ओधी cancer करने पड़े और उसमें promote करने को कह दिया तो अब भी आपके साथ choice यह है कि आपको या तो journal promotion मिलेगा या आपका जो है क्या होगा जिस तरीके से मैंने एक केवी का student का example लेता हूँ उनकी physics और chemistry में 11th class में क्या थी compartment थी तो वो जो है क्या हु पास हो गया जिसके 10, 10, 12 marks थे physics chemistry में तो आपका अगर इस तरीके से exam होता है कोई problem नहीं है उसमें क्या open book exam ही तो है अगर ठीक है तो अब 10th को यह क्या जा रहा है कि अगर आपके compartment है आप 11th में provisional admission ले सकते हो यानि कि आपको यह notice ले जा सकते हो और उसके base पर admission के लिए को इस भी निकाला था कि कोई भी किसी compartment वाले बच्चे को admission deny नहीं कर सकता इसी तरीके से 12th वाले बच्चे भी undergraduate course को जो है उसके लिए apply कर सकते हैं अब हमारे पास जो basic second point निकल के आ रहा है वो Supreme Court की आज क्या बात हुई है कोई बता के राजी नहीं है Supreme Court ने CBS से पूछा 7 दिन म क्या है जो भी उनकी बात हुई यानि उसमें कुछ साफ साफ निकल के नहीं आया और Supreme Court ने direct फटकार निकाल दी कि आपने 7 दिन में क्या करा अब जो है शक्ति पांडे सर और Supreme Court ने CBS सी के सामने जो है 7 दिन का time और मागा CBS सी ने जो stakeholder ने जो इन्होंने पहले ही कह दिया था कि हमें stakeholder से बात करने के लिए 7 दिन का time चाहिए देखिए मैं जादा news बना नहीं सकता मैं सीधा का सीधा जो direct answer है दो या तीन दिन में एक news बनती है अगर आप daily दो तीन तीन news जो है देख रहे हो तो उसमें कोई news नहीं है वो जबर्दूस्तिकी news है तो मैं आपको true बिल्कुल करते रहे है धूरी के अंदर short summary पढ़ लीजिए और numerical हो तो 5 साल के exam अरे एक subject ही तो है आपका और अगर किसी subject में help हो need हो comment box में आप बता दीजिए हम help कर देगे लेकिन last में मैंने आपको बता दिया कि के वी का जो 9th और 11th का student है केवल आपके exam उस तरीके से ही हो सकते है घर के लिए आपको project work दे दिया जाएगा और आप उसको क्या दर दोगे submit कर दोगे CBS 6 से ज्यादा कुछ नहीं कर सकती क्यों corona के case इतने और साल भी खराब नहीं कर सकती है तो thanks guys